हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल KCR यानी कि KANWARIA classes by Rajesh में। दोस्तों, मैं आपके लिए न्यूज़पेपर से डेली जो महत्वपूर्ण क्वेश्चंस न्यूज़पेपर में दिए जाते हैं वो कई लोग पढ़ नहीं पाते हैं, या फिर अगर मान लीजिए आप पढ़ भी लेते हो तो भूल जाते हो, और पढ़ने वाले के लिए ये जो क्वेश्चन है वो रिवाइज हो जाएंगे। तो वो मैं डेली आपके लिए अपलोड प्रोवाइड करवा रहा हूँ आपको। तो आप ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है, जो न्यूज़पेपर में आ रहे हो तो वो छठे छठाए क्वेश्चन आएंगे, तो उनको मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। ऐसे प्रस्तुत करते करते वो बहुत सारे क्वेश्चन हो जाएंगे और एक या 10 दिन के लगभग मैं आपको ये जितने भी क्वेश्चंस होते हैं उनको रिवाइज करवा दूंगा एक बार सबको कम्प्लीटली। तो रोजाना के 10-10 क्वेश्चंस मैं आपको प्रोवाइड करवाता जा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, अगर आपको ये मेरा प्रयास अच्छा लगे तो आप अपने कमेंट बॉक्स में ये बताएं कि अच्छा है सर, और अगर अच्छा नहीं लग रहा है तो जो आपको सही लगे वो बताते रहिए, ताकि मैं इसको जारी रखूँ या ना रखूँ वो सोचूँ। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं। हाल ही में जारी की गई भारत वन स्थिति रिपोर्ट में भारत को वन क्षेत्र के मामले में दुनिया के किस स्थान पर रखा गया है? तो दोस्तों इसमें ऑप्शन है 10वें नंबर पर रखा गया है, 20वें नंबर पर रखा गया है, 8वें नंबर पर रखा गया है, या फिर 9वें नंबर पर रखा गया है। तो कौन से नंबर पर रखा गया है दोस्तों, सोचिए आप। आंसर है 8वें नंबर पर रखा गया है। दोस्तों इसमें सही, बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट है, बिजनेस मैगजीन फोर्ब्स ने क्रिप्टो करेंसी रखने वाले कितने सर्वाधिक अमीर लोगों की सूची पहली बार जारी की है? तो कितने लोगों की सूची जारी की है जो क्रिप्टो करेंसी रखते हैं? तो इसमें दोस्तों ऑप्शन है 30, 40, 25 या 20। तो इसमें से क्या होगा दोस्तों, इसमें आपका आंसर होगा ये जो डी है यानी द है वो होगा, यानी 20 लोगों की ऐसे लोग हैं जिनकी फोर्ब्स ने क्रिप्टो करेंसी रखने में सर्वाधिक जो अमीर लोग हैं उसकी सूची पहली बार जारी की है। तो 20 है ना, द इसका आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारतीय महिला स्काई डाइवर जिन्होंने हाल ही साड़ी पहनकर स्काई डाइविंग करने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है। ये जो लेटेस्ट जो क्वेश्चंस होते हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, तो ये आपके क्लियर हो जाएंगे। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं। और इसमें शीतल राणे है, अरुणिमा पांचाल है, आरती पूनिया है, या फिर देविका स्कार्फ है। तो ये सॉरी स्वार्फ है। तो इसमें से कौन सा होगा? थर्ड क्वेश्चन है। और दोस्तों इसमें आपका आंसर होगा शीतल राणे है, जिन्होंने हाल ही में साड़ी पहनकर स्काई डाइविंग करने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है। तो कौन है इसमें आंसर है? इसमें आंसर है शीतल राणे। नेक्स्ट है, हाल ही भारत और UAE के मध्य कितने समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं? तो 3 पे किए गए, 8 पे किए गए हैं, 5 पे किए गए या फिर 6 पे किए गए हैं। तो दोस्तों इसका आंसर होगा 5 पे किए गए हैं भारत और यूएई के मध्य समझौते पे हस्ताक्षर। ठीक है, भारत और यूएई के मध्य 5 समझौतों पे हस्ताक्षर हाल ही में किए गए हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट लेते हैं हम। इतिहासकार कर्नल टोड ने किस राजपूत शासक को एक राजनीतिज्ञ, विधिज्ञ और वैज्ञानिक कहा है? तो कौन सा ऐसा राजपूत शासक था जिसे कर्नल टोड ने राजनीतिज्ञ, विधिज्ञ और वैज्ञानिक कहा है? तो राजा जय सिंह थे, राणा अमर सिंह थे, सवाई राजा जय सिंह थे या फिर महाराणा कुंभा थे। तो ये ऑप्शन से आपने पहचान तो लिया होगा, अभी आप सोच लीजिए और बता दीजिए। तो मैं इसका आंसर आपको बता रहा हूँ। तो इसका आंसर है सवाई राजा जय सिंह को कर्नल टोड ने राजपूत शासक, ये राजनीतिज्ञ और विधिज्ञ और वैज्ञानिक कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, 1943 में केंद्रीय विधानसभा की सदस्य बनने वाली प्रथम भारतीय महिला सदस्य कौन थी? तो सुचेता कृपलानी थी या फिर रेणुका राय थी, सरोजिनी नायडू थी या फिर विजयलक्ष्मी पंडित थी। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, सोचिए आप। अभी मैं आपको आंसर बता देता हूँ। इसका आंसर होगा दोस्तों रेणुका राय वो थी जो 1943 में केंद्रीय विधानसभा की सदस्य बनने वाली प्रथम महिला रही, प्रथम महिला सदस्य रही। तो कौन थी ये? Renuka Rai, option number B. Next है, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो ये भद्राचलम में स्थित है, चिदम्बरम में स्थित है, श्री कालाहस्ती में स्थित है या फिर हम्पी में स्थित है। तो अभी आप सोचिए, मैं आपको आंसर बता देता हूँ। तो इसका सीधा सा आंसर होगा ये हम्पी में स्थित है। कौन? विरूपाक्ष मंदिर। विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पे है? हम्पी में। नेक्स्ट है, मेगाबाइट में नापते हैं, भूकंप की तीव्रता नापते हैं, जनसंख्या घनत्व नापते हैं, कंप्यूटर की स्मृति क्षमता नापते हैं, शक्ति वेग की क्षमता नापते हैं। बहुत ईजी क्वेश्चन है, आपने अच्छे से समझ लिया होगा इसे, शायद ऑप्शन बताने की भी आवश्यकता नहीं है इसमें। तो सीधा सा इसका ऑप्शन है कंप्यूटर की स्मृति क्षमता मेगाबाइट में मापी जाती है। नेक्स्ट है, नापी जाती है। युद्ध या बाह्य आक्रमण के कारण की गई आपातकाल की घोषणा का संसद द्वारा अनुमोदन होना चाहिए। तो 1 महीने में होना चाहिए, 2 महीने में होना चाहिए, या फिर 3 महीने में, या फिर 4 महीने में होना चाहिए। तो सोचिए दोस्तों आप, इसका आंसर होगा ए, 1 महीने में युद्ध या बाह्य आक्रमण के कारण की गई आपातकाल की घोषणा का संसद द्वारा अनुमोदन होना चाहिए। कब? केवल 1 महीने में। ओके जी। नेक्स्ट है, निम्न में कौन अधात्विक खनिज है? मैग्नीशियम है, जिप्सम है, मैग्नीज है, बॉक्साइट है। सोचिए दोस्तों, इसका आंसर होगा जिप्सम। जिप्सम एक अधात्विक खनिज है, मैग्नीशियम भी धात्विक है, मैग्नीज भी धात्विक है और बॉक्साइट भी धात्विक है। तो अधात्विक इनमें से कौन सा है? जिप्सम एक अधात्विक खनिज है। तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ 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 लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों को अधिक से अधिक अधिक से अधिक शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो भूले ही नहीं। बाय फ्रेंड्स, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और लगे रहिए अपनी स्टडी में।